टाइम भी था और अभी भी है। वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर टाइम्स इसी ट्रेंड लाइन पे मार्केट वर्क कर रहा है। अभी हम इसमें क्या करेक्शन देख सकते हैं मार्केट में। सपोज करो मार्केट अभी क्या है, पूरा डाउन साइड में है, दिख रहा होगा आपको, मार्केट पूरा डाउन साइड में है अभी। तो अब इसमें एक ट्रेंड लाइन आ रही है, तो ये प्रीवियस हमारी ट्रेंड लाइन है जो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे बननी है। One two three, last closing इसी पर हुई है। अब इसमें बाइंग की कहाँ सोचेंगे, बाइंग सोचेंगे हम चालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर, ठीक है, चालीस हज़ार तीन सौ, चालीस हज़ार तीन सौ पचास, इस रेंज को एक अपसाइड ब्रेक करता है तो एक लेवल मिलेगा जो कि है चालीस हज़ार छः सौ तक का, ठीक है। ढाई सौ तीन सौ पॉइंट की मूवमेंट एक्सपेक्टेड है कि मार्केट क्रॉस करते ही चालीस हज़ार तीन सौ को ढाई सौ तीन सौ पॉइंट की मूवमेंट देगी, जो कि ये पॉइंट है, ठीक है। ऐसा शॉर्ट साइड क्या सोचेंगे कल के दिन। अभी देखो क्या bank nifty पूरा का पूरा डाउन साइड है, डाउन ट्रेंड में देखो one two three four five six seven eight, तो नया लो, अभी नया लो नहीं लगा है, ठीक है, ये प्रीवियस लो है, ठीक है। प्रीवियस लो पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर शॉर्ट की पोजीशन देखेंगे। हमें यहाँ पर शॉर्ट की पोजीशन मिलती है तो एक शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे यहाँ पे, ठीक है, जो कि हमारे लिए कल के दिन ये लेवल रहेगा, सॉरी आज के दिन ही ये रहेगा, ठीक है। और प्रीवियस हम क्या देखेंगे, प्रीवियस हम देखेंगे इसका लास्ट सपोर्ट कहाँ बना था, थोड़ा बैक चलेंगे, ठीक है। एक तो देखो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तो ये पॉइंट है जो कि है उनतालीस हज़ार पाँच सौ साठ और उनतालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। एक ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। bank nifty सपोज करो आज के दिन एक गैप डाउन होती है ओपनिंग, तो उनतालीस हज़ार पाँच सौ साठ और उनतालीस हज़ार पाँच सौ इस रेंज में आती है तो एक बाइंग की पोजीशन सोचेंगे, ठीक है। जो प्रीवियस है ये जो कि हमारा, ठीक है, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट हमारा ये है। एक है हमारा उनतालीस हज़ार नौ सौ, ठीक है, उनतालीस हज़ार नौ सौ पचास और उनतालीस हज़ार नौ सौ। एक ये एज अ सपोर्ट वर्क करेगा। सपोज करो मार्केट यहाँ पर ओपनिंग होती है आज, ठीक है, तो बैक आएगा तो उनतालीस हज़ार नौ सौ उनतालीस हज़ार नौ सौ पचास और उनतालीस हज़ार नौ सौ यहाँ से एक पुल बैक लेने की कोशिश करेगा। और सपोज करो उनतालीस हज़ार नौ सौ पचास को और उनतालीस हज़ार को क्रॉस करता है, ठीक है, इस रेंज को ब्रेकआउट करता है डाउन साइड के लिए, तो एक शॉर्ट शॉर्ट कवरिंग देखेंगे कहाँ तक के लिए, उनतालीस हज़ार पाँच सौ पचास और उनतालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है, यहाँ तक के एक्सपेक्टेड है मार्केट एक मूवमेंट दे सकती है डाउन साइड के लिए।
क्लियर है। और तो मैं टेलीग्राम पे फ्री ऑफ कॉस्ट अपडेट कर देता हूँ कि लेवल्स कहाँ से कहाँ तक जाएंगे और स्टॉप लॉस टारगेट दोनों मिल जाता है, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा अपसाइड जाने के लिए मैंने आप अब लोगों को बता दिया है। अपसाइड ये जो प्रीवियस हाई था जो कि एज अ रेजिस्टेंस वर्क करके गया था लास्ट टाइम भी, ठीक है। ये लास्ट टाइम क्या कब आया था, तेईस फरवरी को, ठीक है, तेईस फरवरी। और उसके बाद आया था, सॉरी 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 हाँ फरवरी वन, ठीक है, फरवरी वन को आया था। उसके बाद आया फिर फरवरी सोलह, फरवरी सोलह को यहाँ पर आया था एज अ रेजिस्टेंस और सपोर्ट बहुत अच्छा वर्क करने वाला है ये इकतालीस हज़ार का लेवल। उससे पहले हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट लेंगे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा प्रीवियस हाई, ठीक है। एक प्रीवियस हाई भी जो मैंने आपको लोगों को समझाया भी था, एक साइकोलॉजी लेवल होता है एक चालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है, चालीस हज़ार पाँच सौ एक साइकोलॉजी लेवल होता है। ये रहा साइकोलॉजी लेवल होता है। मार्केट देखो क्या होता है, साइकोलॉजी पे ही चलती है पूरी की पूरी। चालीस हज़ार हो गया, चालीस हज़ार सौ हो गया, ये एक साइकोलॉजी लेवल होता है। तभी हम इसमें लॉन्ग कहाँ सोचेंगे, लॉन्ग हमारा प्रीवियस हाई रहेगा। और प्रीवियस हाई क्या बनता है, एक तो हम यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है, जो कि चालीस हज़ार एक सौ पैंसठ, ठीक है, इसके ऊपर एक लॉन्ग की पोजीशन बना सकते हैं क्योंकि उसका रीज़न है पीछे का ये प्रीवियस लो, ठीक है, ये पूरा गार्बेज एरिया है, ठीक है, one two three market market इसमें काफ़ी टाइम तक सस्टेन करती है और इसे ब्रेक करती है तो एक अपसाइड रैली कंटिन्यू रहेगी जो रहेगी चालीस हज़ार पाँच सौ और चालीस हज़ार छः सौ तक की, जो ये गैप अप है, यहाँ गैप है ना, वो गैप को फिल कर सकती है। और दूसरी जो स्ट्रॉन्ग यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बन सकता है, छोटा सा रेजिस्टेंस जो है क्या चालीस हज़ार तीन सौ और चालीस हज़ार तीन सौ पचास, जो कि है प्रीवियस हाई, ठीक है, इसको सब इधर एज अ रेजिस्टेंस वर्क कर सकती है मार्केट, बट ये स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्लियर कर देता हूँ, ये सपोर्ट नहीं, क्लियर स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है। तो हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं, एक तो ये ट्रेंड लाइन है हमारी प्रीवियस ट्रेंड लाइन, हम शॉर्ट सेलिंग का कहाँ सोचेंगे, इस पॉइंट पे उनतालीस हज़ार छः सौ, ठीक है, उनतालीस हज़ार छः सौ से और उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक का टारगेट मिलेगा तुम्हें। जो प्रीवियस लो है इसे ब्रेक करेगा तो एक उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक का जा सकता है मार्केट। और दूसरा मार्केट अपसाइड जाने के लिए हमें क्या लेवल देखना है, प्रीवियस हाई जो कि है चालीस हज़ार एक सौ पचास, चालीस हज़ार एक सौ साठ, ठीक है। और टारगेट क्या रहेगा, छोटा टारगेट ये है जो है चालीस हज़ार तीन तीन सौ चालीस, और दूसरा टारगेट ये रहेगा चालीस हज़ार पाँच सौ, और तीसरा टारगेट रहेगा चालीस हज़ार छः सौ, ठीक है। ये आप अपनी नोटपैड में नोट कर लो, ये लेवल्स रहने वाले हैं आज के दिन वर्क करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं निफ्टी का।
निफ्टी भी देखो पूरा का पूरा डाउन साइड में है, ठीक है। ये सब कुछ हटाते हैं एक मिनट, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन है, ये इक्वल चैनल है, ठीक है। इसका एक ये इक्वल चैनल में है निफ्टी। आज निफ्टी को लॉन्ग करने के लिए क्या सोचेंगे, सिंपल लॉजिक है। एक तो ये हमारा रेजिस्टेंस बन जाएगा जो कि इसका गैप है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी सेल ऑर्डर एक्टिवेट होते हैं, इस रेंज में सेल ऑर्डर एक्टिवेट होते हैं, और प्रीवियस एक हाई भी है जो ओपनिंग था पॉइंट, एक ये पॉइंट भी है, तो इसका भी एक टारगेट लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम एक बार ड्रॉ कर लेते हैं, सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर, सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, ठीक है। और यहाँ पे एक प्रीवियस हाई देख लेते हैं कहाँ पे, सत्रह हज़ार छः सौ, प्रीवियस लो देख लेते हैं सत्रह हज़ार चार सौ, सत्रह हज़ार चार सौ देख लेते हैं, ठीक है। ये चार सौ चौबीस आ रहा है, ठीक है, चार सौ देखेंगे, इसके नीचे होगा तो एक साइकोलॉजी लेवल भी ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। अब इसका प्रीवियस हाई और लो देख लेते हैं एक बार। देखो एक प्रीवियस लो यहाँ पे है जो कि ये पॉइंट है, दूसरा ये पॉइंट है। देखते हैं मल्टीपल टच कौन सा है। अब देखो निफ्टी को लॉन्ग और शॉर्ट साइड कहाँ देख सकते हैं। निफ्टी ट्रेंड लाइन पे सपोज करो अभी निफ्टी, अभी तो मार्केट ओपनिंग का टाइम होगा धीरे धीरे, मार्केट सपोज करो एक किस रेंज में आती है जो कि है सत्रह हज़ार पाँच सौ, ठीक है, सत्रह हज़ार पाँच सौ इसका भी साइकोलॉजी लेवल है, सेम है, ठीक है। bank nifty का भी साइकोलॉजी लेवल था, सत्रह हज़ार पाँच सौ पे खुलती है, ठीक है, यहाँ पे ओपनिंग होती है तो एक लॉन्ग जाएगी अप साइड के लिए, और ऊपर साइड के लिए जाएगी जो भी है जो कि सत्रह हज़ार छः सौ, सत्रह हज़ार छः सौ, ठीक है, सत्रह हज़ार छः सौ, सत्रह हज़ार छः सौ बीस का स्टॉप लॉस लगा लेना। यहाँ पे एक शॉर्ट पोजीशन देखना, ठीक है, शॉर्ट पोजीशन देखना, नॉट फॉर लॉन्ग। लॉन्ग कहाँ देखेंगे, सपोज करो मार्केट आती है इस रेंज में खुलती है और एकदम अचानक वो अप साइड चले जाती है, सत्रह हज़ार छः सौ अस्सी को क्रॉस कर देगी, ठीक है, सत्रह हज़ार छः सौ अस्सी को क्रॉस करेगी और मार्केट पुल बैक करेगी, यहाँ पर आएगी, फिर एक एक लॉन्ग बना सकते हो अप साइड के लिए। अदरवाइज ऐसे लॉन्ग मत लेना, आप यहाँ से जाता है धीरे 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 यहाँ पे टच होता है और यहाँ सोचो कि ब्रेकआउट हो गया, ये ब्रेकआउट परफेक्ट नहीं होगा, फेक ब्रेकआउट होगा, ठीक है। यहाँ पे मार्केट को इस रेंज में ओपन होना चाहिए जो कि इकतालीस हज़ार पाँच सौ साठ का, चालीस सत्रह हज़ार पाँच सौ साठ का, यहाँ से यहाँ से क्रॉस करती है और यूँ इम्पल्सिव मूव होता है। इम्पल्सिव मूव होने के बाद पुल बैक चाहिए, यहाँ पुल बैक का इंतजार करना है, एक प्राइस एक्शन मिलते ही यहाँ पे एक लॉन्ग करना और टारगेट आपको बहुत अच्छा रेशियो मिल सकता है आज के दिन। तो क्लियर है, लॉन्ग कहाँ करेंगे, शॉर्ट कहाँ करेंगे। शॉर्ट रहेगा चालीस सत्रह हज़ार चार सौ, ठीक है, सत्रह हज़ार चार सौ की रेंज है, यहाँ एक शॉर्ट पोजीशन बनाएंगे और लॉन्ग बनाएंगे सत्रह हज़ार छः सौ, ठीक है, सत्रह हज़ार छः सौ और सत्रह हज़ार छः सौ बीस का स्टॉप लॉस। शॉर्ट का देखेंगे सत्रह हज़ार छः सौ छः सौ बीस का स्टॉप लॉस लगाएंगे बीस पॉइंट का, जो कि हमारा बैठेगा दस पॉइंट का, ठीक है। और शॉर्ट का देखेंगे तो आपको बीस पॉइंट का बनेगा, लॉन्ग का बैठेगा तो सेम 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 इसका नीचे का स्टॉप लॉस रहेगा, जो प्रीवियस कैंडल होगी उससे दस पंद्रह पॉइंट के नीचे का स्टॉप लॉस लगा लेना, ठीक है। और टारगेट आप लंबे लगा लेना सत्रह हज़ार सात सौ, सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर और सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, ठीक है। और देखो सपोज करो कल के आज के दिन अभी मार्केट एक ओपनिंग होती है, सपोज करो यहाँ पे ओपनिंग होती है, उसका एक डाउन साइड लेवल, लेवल दिखाता है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है एक अप साइड का मूव आएगा, पुल बैक आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर ओपनिंग होने के बाद आपका सत्रह हज़ार चार सौ आता है, ठीक है, यहाँ पे आता है तो एक लॉन्ग की सोचना, यहाँ पे एक शॉर्ट, शॉर्ट की मत सोचना, क्योंकि शॉर्ट के लिए हमें ऐसा मूव चाहिए और ओपनिंग का होना चाहिए इस पॉइंट के आसपास, इस पॉइंट के आसपास होगा तो एक डाउन साइड बहुत इंपल्सिव मूव आएगा। यहाँ ओपन होता है तो आप अचानक धीरे धीरे जा रहा है तो यहाँ पे एक पुल बैक की उम्मीद लगाना, नाइन्टी परसेंट चांस है एक पुल बैक देगा मार्केट यहाँ से, ठीक है। दस से पंद्रह पॉइंट का स्टॉप लॉस ले लेना, उतना ही टारगेट ले लेना, वन एस टू वन के रेशियो पे आप काम कर सकते हो यहाँ पे। क्लियर है इतना? सत्रह सपोज करो आज मार्केट एक सत्रह हज़ार चार सौ क्लोज कर देती है, ठीक है, यहाँ क्रॉस कर देती है पंद्रह मिनट की रेंज, सपोज पंद्रह मिनट की कैंडल क्रॉस कर देती है तो टारगेट कहाँ रहेगा सत्रह हज़ार तीन सौ, ठीक है, सत्रह हज़ार तीन सौ पे आके यूँ करेगा, फिर अप साइड जाने की कोशिश करेगा, थोड़ा सा डाउन साइड भी जा सकता है यहाँ पर, क्योंकि जब मार्केट में प्रेशर होगा तो इससे ब्रेक कर देगा आराम से, ठीक है। इतना क्लियर है आप सभी का? गैप अप खुल सकता है मार्केट, ठीक है। आप देखते हैं फाइनेंस निफ्टी का क्या प्लानिंग कर सकते हैं। देखो फाइनेंस निफ्टी भी सेम प्लानिंग कर रहा है जो बैंक निफ्टी कर रहा था।
आज ये गैप फिल हो सकते हैं क्योंकि सब में माइन्यूट माइन्यूट पॉइंट के गैप हैं, ठीक है। ये सारे गैप फिल हो सकते हैं, समझ में आ रहा है सभी को? ये गैप सारे फिल हो सकते हैं आज के दिन। As it is same level work करेंगे, ठीक है। अट्ठारह हज़ार और एक बीस पॉइंट का ऊपर लगा लेना रेंज को, ठीक है। अट्ठारह हज़ार और एक यहाँ पे एक शॉर्ट की पोजीशन देखेंगे। देखो सर, देखो इसमें क्या फाइनेंस निफ्टी में सेम सेम लेवल बने हुए हैं आज। फाइनेंस निफ्टी क्या है, अट्ठारह हज़ार एज अ साइकोलॉजी लेवल, ठीक है। ये अट्ठारह हज़ार का जो लेवल है एज अ साइकोलॉजी लेवल है, तो अट्ठारह हज़ार और अट्ठारह हज़ार बीस इस रेंज में आ जाते हैं तो मार्केट को। देखो इसको ब्रेक करना इम्पॉसिबल है, एक ब्रेक करता है इम्पल्सिव मूव। सपोज करो यहाँ से मार्केट अठारह हज़ार और अठारह हज़ार सौ को जाती है, ठीक है, अठारह हज़ार सौ को जाती है, तो यहाँ पर वापस आती है, ठीक है, अठारह हज़ार पर फिर वापस आती है। तो यहाँ एक लॉन्ग सोचना, नॉट फॉर शॉर्ट। आंख बंद करके ब्लाइंडली भी आप यहाँ पर बाय कर लोगे ना कॉल, तो एक अच्छा खासा आपको इम्पल्सिव मूव मिल जाएगा तीस से चालीस पॉइंट का, समझ रहे हैं आप? क्योंकि यहाँ पे इतना स्ट्रॉन्ग बाइंग हो जाएगी, इतनी स्ट्रॉन्ग बहुत ज़्यादा कि साइकोलॉजी लेवल ब्रेक करना सबके बस की नहीं होती है। आप इतना प्रेशर लगा लेना और मार्केट इस तरीके से ओपन होती है, सत्रह हज़ार नौ सौ के आसपास ब्रेक होती है, ठीक है, सत्रह हज़ार नौ सौ जो प्रीवियस हाई है, सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार आठ सौ जाती है, धीरे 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 इस तरीके से जाती है। तो आप उम्मीद मत लगाना कि यहाँ पे आपको अच्छा खासा अपसाइड में लेवल मिलेगा, लेकिन आपको दिखाया क्या जाएगा, यहाँ से एक ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है, ब्रेकआउट हो गया, थोड़ा सा ऊपर जाएगा और धुम नीचे आएगा। तो ये चीज़ नोट कर लेना, यहाँ पे आपको पुल बैक ही लेना है। सत्रह अठारह हज़ार सौ के ऊपर जाती है, ठीक है, अठारह हज़ार सौ पे आती है और ये दो सौ तक का तो एक रेंज है, ठीक है, यहाँ तक आती है सत्रह अठारह हज़ार सौ, जो कि ये हाई होगा, ठीक है, अठारह हज़ार सौ पे आती है, उसके बाद पुल बैक करते हैं डाउन साइड। तो बे बेफिक्र होकर आप ब्लाइंडली बाय कर लेना, ब्लाइंडली बाय कर लेना, बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा लेना और टारगेट दो सौ पॉइंट तक के, ठीक है, दो सौ पॉइंट, कुछ छोटे मोटे नहीं, चिंदी चोरी नहीं, डायरेक्ट दो सौ पॉइंट। क्लियर है आप सभी का? और दूसरा क्रूड ऑयल के भी लेवल देख लेते हैं अभी क्या चल रहा है। क्रूड ऑयल लास्ट क्या हुआ, सपोर्ट से ही मार्केट ऊपर गए।
टारगेट तो एक ही बनना है, ठीक है, टारगेट बहुत बड़ा बनना है आज के दिन क्रूड ऑयल में। तो आज क्या करेंगे, देखो लॉन्ग करने के लिए सिंपल सा लॉजिक रहेगा हमारा क्रूड ऑयल के लिए। क्रूड रहेगा हमारा 6360, ठीक है, इस रेंज को ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पे एक लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे अप साइड के लिए और टारगेट लगाएंगे चौंसठ सौ तक का टारगेट लगाएंगे, छः हज़ार चार सौ, ठीक है, यहाँ का एक टारगेट लगाएंगे। यहाँ पे एक पुल बैक ले सकता है डाउन साइड, नहीं लेता है, ठीक है, नहीं लेता है तो हम टारगेट क्या बनाएंगे, टारगेट बनाएंगे six thousand four hundred fifty, okay, ये एज अ टारगेट ले सकते हैं और यहाँ से एक पुल बैक डाउन साइड के लिए दिख सकता है। पहला टारगेट रहेगा चौंसठ, ठीक है, छः हज़ार तीन चार सौ, और दूसरा टारगेट क्या रहेगा बासठ सौ। और सपोज करो मार्केट इस रेंज में खुलता है, ठीक है, तिरसठ सौ के लेवल पर खुलता है, तो यहाँ पर एक सोचना, छोटा सा यहाँ पर सोचना कि एक लॉन्ग देखना, दस पॉइंट का ही स्टॉप लॉस लगाना जो कि रहेगा एक हज़ार रुपये का, और पंद्रह सौ रुपये का टारगेट रखना, पंद्रह सौ मतलब पंद्रह पॉइंट में था पंद्रह सौ रुपये प्रॉफिट होता, ठीक है। और देखो छः हज़ार दो सौ को भी क्रॉस करता है, छः हज़ार दो सौ पचास को क्रॉस करता है, ठीक है, जो कि ये रेंज रहने वाला है छः हज़ार दो सौ नब्बे, ठीक है। और आप क्या करना है यहाँ पे, अभी आप लॉन्ग मत बनाना, यहाँ पे छोटा सा टारगेट करना छः हज़ार छः हज़ार पचास, ठीक है, छः हज़ार दो सौ पचास का जो एक ऐसा सपोर्ट की तरह वर्क करेगा, ठीक है, ये लेवल एक मिनट दिखा देता हूँ आपको मैं, ये, ठीक है, सपोज करो ये क्या नाम है छः हज़ार दो सौ नब्बे क्रॉस करके एक मार्केट नीचे डाउन साइड जाता है, ठीक है, डाउन साइड जाता है तो छः हज़ार पचास का पहला टारगेट लगाना, और दूसरा जो प्रीवियस हाई लो है, प्रीवियस लो क्या है six thousand one hundred ninety, okay, ये एक टारगेट लगा सकते हो आज के दिन आप। देखते हैं मार्केट का लाइव मार्केट चालू होने वाली है, और वीडियो को आप सभी लाइक कर दें। आपको इन्फॉर्मेशन कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके बताएं।